तो अभी बज़रें सुबह के 10 और मैं बना रहा हूं अपने लिए सुबह का नाश्ता हालागे मैं नाश्ता करता हूं मैं लंची करता हूं डिरेक्ट भर पर या होटल पर डिपेंड करता है जैसे टाइम मिलता है और आज मेरा मन हो रहा था एक खाने का तो मैं अपने लिए एक फुल फ्राइ एक अंडे का और मुझे घी में बनाना बहुत पसंद है एक और कभी कवार खाता हूं इसले मैं घी एकदम भर फूर मात्रा में डालता हूं और ज्यादा इसले भी डाला है क्योंकि ब्रेट भी इसी में सेखनी है तो एक अंडा मैं डाल दे रहा हूं है और अब इस पर जा रहा हूं दालने मसाला मसाले में खाली दुही मसाले डालूंगा एक तो नमक और एक गर मसाला बस और कुछ अना शनाव्ण नहीं डालता हूं मैं त्यूंकि जितना खाना सिंपल रहता है उत्रही टेस्टी है रहता है और सबसे क्रोशल पार्ट यह रहता है इसको पलटना और मैं लग एक महीने बाद अंडा खा रहा हूं लाइक हुद दिन हो गया मुझे बनाए हुए और कभी-कभी दिक्कत ही होती है कि समय नहीं मिल पाता है अपने फेवरिट चीज़े खाने का बट फाइनली आज मैंने अपने दिल की इच्छा पूरी कर ली कर दो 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 बाद है कि रीज दिए खाल टीज आपड़ना गम कर दिए नुट्री है दिए खाल वेल्ड़ टीज़ से जाब टुट लेड़ग टावड़ना ता टीज वेल्ड़र है तो हेलो एप्रिवान वेलकम बैक तुदा चैनल उबीद करता हूं आप सब अब बढ़िया और मजब होगे और आज है फस्ट आफ में और महिने के स्टार्टिक है और स्टार्टिक जब भी महिने की होती है तो मेरी टेंशन बढ़ जाती है क्योंकि रेंट देना रहता है जल् दिखत नहीं है बट लाइविल्टीज तो लाइविल्टीज ही है और रिशब नहा चुका है मैं भी नहा चुका हूं और मैंने वाइट शेट पहनी हुए बट ये वाइट शेट जो है ना शाम होते होते एकदम काली पड़ जाएगी क्योंकि रेस्टराण के अंदर इतना पूरा हालत खराब जाती कपल होगी और अभी मैं जा रहा हूं रेस्टराण पे और घर पे पापा है खाली ममी गई वी गाओं पे क्योंकि गाओं में माकान बन रहा है तो पांच-चे मैने तक मुझे ही दिखना पड़ेगा और उसके बाद मैं आऊँगा रिशब को पिक रिशब करूँगा तो रेस्टराण में सब्सक्राइब तो यह सीटम है क्योंकि वो बिंटिन डिखाता नहीं है रिशब के साथ दिखकर यह उसको परीवी अच्छा लगता है थाँ और कैसे नहाँ है किसके साथ में है पापा के साथ है अब बच गए है दूपार के साड़ में फस गया है किसी accident हो गया है तो उसने बताए थोड़ा लेट हो जाए भी है तो मैंने का चलो मैं ही देख लेता हूं दब तक और ये दिन का पहला ओडर है पनीर फ्राइड राइस का और ये जस्ट वन फुट्टी रुपीज का है फुल पनीर देज दो दस हो गया अ कि आधा और अ मेरी घुंब काच यहां कि जैसे जो कॉस्टमर में पहली बार कर दिया तो हमेशा है उसी का रिपीट próxima जू बरले खा़दे खाले खाय में दो बर्ट हो पिलाते हो जो धाली घखाता है वह थाली विई आपक, scree वाट करता है तया है यह लोग दूसरी चीज़े क्योंने ट्राइब करते हैं और यह बर्गर है इसके साथ थोड़े से प्रेंश प्राइज पी जाते हैं और यह बहुत ही यमी लगता है मतलब मेरा फुट्ना फीरेटर लगर हाला कि मैं खाता कम हूँ बट महीने में एक आद तो खाई लिता हूँ अरे ऐसे दिया लेके हैं और दुपहर में रिशर्ट भी आ जाता है रिस्पोंड पर लगवाई ग्योमेंटर बैठता है यहां पर दीवी देखता है कुछना कुछ फाता रहता है और आज स्टाफ के लिए बना है तहरी और यह मेरा बहुत ही इल्टिमेट कमफर्ट पूट अजया है तैरी मुझे बहुत पसंदी है अजया है अजया है और अधाने के बाद थोड़ी देर में रिश्ट के साथ बैठता हूं और इसे इसके स्टूल स्टूल का हाल चाल पूछता हूं लेकिन मोबाईल में बीजी रहता है तो नहीं बताता है और उसके दो-तीन फ्रेंड्स हैं उसी के साथ बीजी रहता है और घर पर आज नेम प्लेट लग रही थी और यह इस तरह का कुछ लोग आता है उपर वाली जो पहले थी वह पहले मार्बल आजा पर लग गया है तो वह लगनी बारी दी पुरानी वाली तो पर यहां पर और रेस्रांट में लाइक हर चीज तुदी देखना पड़ता है थारे ओर्डर्स पुदी देखने पड़ते हैं क्योंकि अगर नजर हटी नहीं तो फिर और बरबढ़ा जाते हैं और मैं हमेशा ओर्डर्स अपनी आँखों के सामनी निकालता हूं और मैं हेल भी गर देता ह जब भी मुझे बैठना भी पसंद नहीं है जब भी मुझे मुझे मौका मिलता है तो फिर मैं हल्प करा लेता हूं सबकी और एक शेफ अब ही चारपांगे से 50 पर है क्योंकि इसकी बहन की शादी थी तो फिर मुझे लग रहा है कि एक काथ हुटता शुप्री करेगा वो तो लोट थोड़ा जादा पड़ गया है यहां पर और मैं देख रहा हूं कोई सब्सक्यूट शेफ की अगर मिले गया तो मैं इसको हाइर कर लूगा और बहुत दिनों के बाद आज मेरा बन करता था कुल्फी खाने का इसलिए मैं आ गया था मुझे कुल्फी खाने और बहुत एल्टिमेट में लगती मुझे मुझे यह कि अ